जय गणेश जी, माता पार्वती की जय। करवा चौथ की कहानी। इस कहानी को सुनने से और कहने से व्रत का पूरा फल मिलता है। बहुत समय पहले की बात है, वीरवती नाम की एक राजकुमारी थी। जब वह बड़ी हुई तो उसकी शादी एक राजा से हुई। शादी के बाद वह करवा चौथ का व्रत करने के लिए माँ के घर आई। वीरवती ने भोर होने के साथ ही करवा चौथ का व्रत शुरू कर दिया। वीरवती बहुत ही कोमल और नाजुक थी। वह व्रत की कठोरता सहन न कर सकी और शाम होते होते उसे बहुत कमजोरी महसूस होने लगी और वह बेहोश सी हो गई। उसके सात भाई थे और उसका बहुत ख्याल रखते थे। उन्होंने उसका व्रत तुड़वा देना ठीक समझा। उन्होंने पहाड़ी पर आग लगाई और उसे चांद निकलना बताकर वीरवती का व्रत तुड़वा कर भोजन करवा दिया। जैसे ही वीरवती ने खाना खाया तो उसे पति की मृत्यु का समाचार मिला। उसे बड़ा दुख हुआ और वह पति के घर जाने के लिए रवाना हुई। रास्ते में उसे शिवजी और पार्वती माँ मिले। माता ने बताया कि उसे झूठा चांद देखकर उसने व्रत तोड़ दिया है चौथ का, इसी वजह से उसके पति की मृत्यु हुई है। अब वीरवती अपनी गलती के कारण क्षमा मांगने लगी। तब माता ने वरदान दिया कि उसके पति जीवित तो हो जाएगा, लेकिन पूरी तरह स्वस्थ नहीं होगा। वीरवती जब अपने महल पहुंची तो उसने देखा राजा बेहोश था और उसके शरीर में बहुत सारी सुइयां चुभी हुई थी। अब राजा की सेवा में रानी लग गई और सेवा करते हुए रोज एक एक करके सुई निकालती गई। एक वर्ष बीत गया। अब करवा चौथ के दिन बेहोश राजा के शरीर में सिर्फ एक सुई बची हुई थी। रानी वीरवती ने करवा चौथ का कड़ा व्रत रखा था। वह अपनी पसंद का करवा लेने के लिए बाजार गई। पीछे से एक दासी ने राजा के शरीर से आखिरी सुई निकाल दी और राजा को होश आया तो उसने दासी को ही अपनी रानी समझ लिया। जब रानी वीरवती वापस आई तो उसे दासी बना दिया। तब भी रानी ने चौथ का व्रत का पालन पूरे विश्वास से किया। एक दिन राजा किसी दूसरे राज्य को जाने के लिए रवाना हो रहा था। उसने दासी रूपी वीरवती से पूछा, उसे कुछ मंगवाना है क्या? तब वीरवती ने राजा को एक जैसी दो गुड़िया लाने को कहा। राजा ने एक जैसी दो गुड़िया लाकर दे दी। अब वीरवती हमेशा गीत गाने लगी, रोली की गोली हो गई, गोली की रोली हो गई। अब राजा जब इसका मतलब पूछा तो उसने अपनी सारी कहानी सुना दी।
राजा समझ गया कि इसका मतलब है रानी दासी बन गई और दासी रानी बन गई। अब राजा को बहुत पछतावा हुआ। उसने वीरवती को वापस रानी बना लिया और उसे वही शाही मान सम्मान लौटाया। माता पार्वती के आशीर्वाद से रानी के विश्वास और भक्तिपूर्ण निष्ठा के कारण उसे अपना पति और मान सम्मान वापस मिला। बोलो, Chouth Mata की जय। करवा चौथ की दूसरी कहानी। एक गांव में एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाई और बहन में बहुत प्यार था। करवा चौथ के दिन सेठानी ने सातों बहुओं और बेटी के साथ करवा चौथ का व्रत रखा। सातों भाई हमेशा अपनी बहन के साथ ही भोजन करते थे। उस दिन भी भाइयों ने बहन को खाना खाने के लिए कहा तो बहन बोली, भाई आज मेरा करवा चौथ का व्रत है, इसलिए चांद उगेगा तब मैं भोजन करूंगी। भाइयों ने सोचा कि बहन भूखी रहेगी, इसलिए एक भाई ने दिया लिया और दूसरे भाई ने चलनी ली। अब ले जाकर पहाड़ी पर चढ़ गया और दिया जलाकर चलनी से ढककर कहा, बहन चांद उगाया है, अर्घ देकर खाना खा लो। बहन अपनी भाभियों से कहती है, भाभी चांद देख लो। भाभी बोली, बाई जी ये चांद तो आपके लिए उगा है, आप ही देख लो, हमारा चांद तो देर रात को उगेगा। बहन भाइयों के साथ खाना खाने बैठ गई। भोजन का पहला कौर खाने लगी तो उसमें से बाल आ गया। दूसरा कौर खाने लगी तो कंकल आ गया। तीसरा कौर खाने लगी तो ससुराल से बुलावा आ गया कि बेटा बहुत बीमार है, बहू को जल्दी भेजो। माँ ने बेटी के कपड़े निकालने के लिए तीन बार बक्सा खोला तो तीनों ही बार सफ़ेद कपड़े हाथ में आए। लड़की सफ़ेद कपड़े ही पहनकर ससुराल के लिए रवाना होने लगी। तब माँ सोने का एक सिक्का उसकी पल्लू में बांध देती है और कहती है, रास्ते में सबके पैर छूते जाना और जो कोई अमर सुहाग का आशीर्वाद दे उसे यह सिक्का देकर पल्लू में गांठ बांध लेना। रास्ते में बहुत सारे लोग मिले, सबका पैर छूती, आशीर्वाद लेती, लेकिन किसी ने अमर सुहाग का आशीर्वाद नहीं दिया। ससुराल पहुंचने पर उसने देखा कि पलने में जेठ की लड़की झूला झूल रही थी। उसने उसके पैर छुए तो जेठ की लड़की कहती है, सीली हो सपूती हो, सात पूत की माँ हो। यह आशीष सुनते ही उसने सोने का सिक्का निकालकर उसे दे दिया और पल्लू में गांठ बांध लिया। घर के अंदर प्रवेश किया तो कमरे में पति का मृत अवस्था में देखा। उसने पति को ले जाने नहीं दिया और अपने मृत पति को लेकर रहने लगी और पति की सेवा करती रही। सासू बचा हुआ ठंडा बासी खाना नौकरानी के हाथ से यह कहकर भिजवाती कि जा मुर्दा जे सेवनी को खाना दे के आ।
इस तरह से सेवा करते करते कुछ दिन बाद माघ महीने की तिल चौथ आई तो उसने माता से प्रार्थना की और कहा, माता, मुझे मेरी गलती का पछतावा है, मुझे माफ़ कर दो और हे चौथ माता, मेरा सुहाग मुझे लौटा दो, मेरे पति को जीवित कर दो। माता ने कहा, ये मेरे हाथ में नहीं है, बैसाखी चौथ माता तुम्हारा सुहाग लौटाएगी। बैसाखी चौथ पर उसने फिर माँ से प्रार्थना की तो माँ कहती है, भादुड़ी चौथ माता तुम्हारी सुहाग को वापस कर देगी। अब भादुड़ी चौथ माता से प्रार्थना करने पर उन्होंने कहा, सबसे बड़ी कार्तिक चौथ माता की नाराज़गी के कारण तुम्हारा साथ यह सब हो रहा है, उन्हें प्रसन्न करने पर ही तुम्हें जो चाहिए वह मिलेगा। अब कार्तिक महीने में चौथ माता स्वर्ग से उतरी तो गुस्से में उससे कहने लगी, भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चांद उगानी करवा ले, व्रत भांडनी करवा ले। उसने चौथ माता के पैर पकड़ लिए और विलाप करने लगी, हे चौथ माता, मैं ना समझ थी, इसलिए मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मुझे इतना बड़ा दंड मत दो। आप जग की माता हैं, सबकी इच्छा पूरी करने वाली हैं, मेरी बिगड़ी बनाओ माँ, मेरा सुहाग वापस लौटा दो, मेरे पति को जीवित कर दो। माता ने खुश होकर उसे अमर सुहाग का आशीर्वाद दे दिया। अब उसका पति उठा और बोला, मुझे बहुत नींद आ गई थी। तब उसने अपने पति को बताया कि वह बारह महीने से उसकी सेवा कर रही थी और चौथ माता ने उसका सुहाग उसे लौटाया है। पति ने कहा, हमें चौथ माता का उद्यापन करना चाहिए। उसने चौथ माता की कहानी सुनी और उद्यापन कर चूरमा बनाया। दोनों खा पी कर चौपड़ खेलने लगे। नौकरानी जब बासी खाना लेकर आती है तो यह देखकर तुरंत उसकी सासू को बताती है। तो सासू आकर कह बहुत खुश हुई और बहू से पूछा, यह सब कैसे हुआ? तब बहू ने सास के पैर छुए और बताया, यह चौथ माता का आशीर्वाद है। सभी लोग चौथ माता की कृपा देखकर बहुत खुश हुए। सभी स्त्रियों ने पति की दीर्घायु के लिए चौथ माता का व्रत करने का निश्चय किया। हे चौथ माता, जैसे साहूकार की बेटी का सुहाग अमर किया, वैसा ही सभी का करना। कहने सुनने वालों को, हुंकारा भरने वालों को, सभी को अमर सुहाग देना। बोलो मंगल करनी दुख हरनी चौथ माता की जय। हर हर महादेव।